Hello everyone, welcome back to another video. I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी जिंदगी में। एंड आज की वीडियो में ना भाई हम कंपैरिजन करने वाले हैं all new Hyundai Exter versus Hyundai Venue का। जैसे आपको पता है दोनों भाई Hyundai के कारें हैं, दोनों सब फोर मीटर में आती हैं, बट प्राइस रेंज भाई इनका अलग है। एक्सटर छह लाख से शुरू होकर दस लाख तक जाती है अप्रोक्स, वेयर एज Hyundai Venue भाई सात साढ़े सात लाख से शुरू होकर तेरह साढ़े तेरह लाख तक जाती है अप्रोक्स। ये मैं एक्स शोरूम की बात कर रहा हूँ, ऑन रोड वो ये स्टेट टू स्टेट ये वेरी करेगा। तो भाई आज की वीडियो में ना आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सी कार बाय करनी चाहिए, Hyundai Exter या फिर Hyundai Venue, क्योंकि आपको भी पता है भाई जो Hyundai Venue के नीचे वाले वेरिएंट्स है जैसे S हो गया, S optional हो गया, वो आप बाय कर सकते हैं जितनी की Exter आती है। तो वीडियो को ना एंड तक देखना एंड कमेंट सेक्शन में जरूर बताना भाई कौन सी कार बढ़िया है, Hyundai Exter या फिर Hyundai Venue। But सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ भाई Hyundai Venue में जो सबसे बड़ा जिसे कहते हैं ना एडवांटेज है वो है इसके इंजन ऑप्शन। जी हाँ, इसमें आपको 1.5 डीजल भी मिल जाता है, 1.2 पेट्रोल भी मिल जाता है, 1.0 टर्बो पेट्रोल भी मिल जाता है। वेयर एज Hyundai Exter में आपको केवल 1.2 पेट्रोल इंजन मिलता है, बट जो अच्छी बात है फोर सिलेंडर है, जो इसकी कॉम्पिटिटर है टाटा पंच, उसमें आपको थ्री सिलेंडर मिलता है। वेयर एज दूसरे इंजन ऑप्शन की बात करें Hyundai Exter में आपको सीएनजी भी मिल जाता है। बट एनीवे ये तो सारी बात होगी भाई इंजन स्पेसिफिकेशन वगैरह की। बट अब बात करते हैं हम एक्सटीरियर एंड इंटीरियर की। स्टार्ट हम करते हैं Hyundai Exter से। फ्रंट से स्टार्ट करें, इधर आपको सेटिन फिनिश में Hyundai का लोगो मिल जाता है, इधर आपको Exter की बैजिंग मिल जाती है। ऐसी कुछ है भाई इसकी ग्रिल जो कि ग्लॉस ब्लैक में बहुत ही बढ़िया लग रही है। बट जो सबसे बढ़िया चीज मुझे लगी ना भाई इसकी डीआरएल्स, एच शेप में डीआरएल्स हैं। इधर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि हेलोजन है। इधर आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट मिल जाती है। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें 185 mm की ना एक्सटर की ग्राउंड क्लियरेंस है। साइड में आ जाते हैं, टायर साइज की बात करें 15 इंच के भाई इसमें आपको टायर मिल जाएंगे, इधर आप पढ़ सकते हैं। 175 R fifteen diamond cut alloy wheels आपको मिल जाते हैं। यूनिक सा ना आपको अलॉय व्हील्स का डिजाइन मिल जाता है। ब्लैक कलर की ना इधर आपको क्लैडिंग मिल जाएगी, इधर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं। एंड डोर हैंडल्स की बात करें, क्रोम डोर हैंडल्स इसमें आपको नहीं मिलते हैं, बॉडी कलर ही डोर हैंडल मिल जाएंगे। रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिल जाएगा, क्योंकि भाई ये है top model इसलिए आपको कीलेस एंट्री मिलती है। ऐसी कुछ है भाई इसकी की, कोई फ्लिप की नहीं है, बट भाई प्रीमियम की इसकी बहुत ही ज्यादा है। अब आ जाते हैं रियर में, इधर आपको ना यूनिक सा स्पॉइलर मिल जाता है। एंड इधर है rear defogger, rear wiper, high mount stop lamp, shark fin antenna इसमें आपको मिल जाता है, सनरूफ मिल जाती है। टेल लाइट की बात करें एलईडी टेल लाइट मिल जाती है अगेन एच शेप में। इधर आपको halogen indicator, reverse light, SX की बैजिंग, Hyundai का लोगो एंड एक्सटर की बैजिंग इधर मिल जाती है, रिवर्स कैमरा मिल जाता है। एंड अब ना मैं बूट ओपन करके आपको दिखाता हूँ, 391 लीटर्स का ना इसका बूट स्पेस है जो कि यार बहुत ही जबरदस्त है। इधर आपको पार्शियल ट्रे मिल जाती है, इधर आपको बूट लाइट मिल जाएगी। 60-40 स्प्लिट का ना कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा अनफॉर्चुनेटली, मेरे ख्याल से यार वो तो होना चाहिए था बट नहीं है, क्या कर सकते हैं। और इंटीरियर की बात करते हैं, सबसे पहले डोर ट्रिम की बात करें, ऐसा कुछ है भाई इसका डोर ट्रिम। पावर विंडोज के कंट्रोल मिल जाते हैं, ओआरवीएम आप फोल्ड कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, बोतल होल्डर, कुछ स्पेस। एंड यस इस कार में आपको चार स्पीकर मिल जाएंगे और ट्विटर भाई नहीं है। और इधर आपको मिल जाता है इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन। बट जो एक अच्छी चीज है ना भाई, फुट लाइट इसमें आपको मिल जाती है। ये देख लो भाई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, मतलब हद होगी यार, Hyundai क्या कर रहे हो यार ये, वरना बीस लाख के लोगे ना तब भी आपको ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। और लेदराइज इसमें आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। इधर आपको Infotainment Screen के कंट्रोल मिल जाते हैं, वॉल्यूम अप डाउन, ट्रैक वगैरह आप आगे पीछे कर सकते हैं, मोड। एंड इधर आपको मिल जाता है भाई क्रूज कंट्रोल का बटन। एंड इधर से आप एमआईडी अपनी कंट्रोल कर सकते हैं। ऑटोमेटिक हेडलाइट का ना इसमें आपको ऑप्शन मिलता है, इधर से आप वाइपर कंट्रोल कर सकते हैं।
इधर से आप बीम एडजस्ट कर सकते हैं, ट्रैक्शन ऑफ का बटन, और ये मैं बटन दबाऊंगा ना तो आपका रियर कैमरा ऑन हो जाएगा। बाकी Infotainment Screen की बात करें, एट इंच की ना इसमें आपको Infotainment Screen मिलती है। यूआई भाई इसका चेंज हो चुका है, ये जैसे आपको होता है वरना वगैरह वाला यूआई है, पुराने वाला यूआई नहीं है। इसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे ना फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी नीचे आपको मिल जाता है ऑटोमेटिक एसी, वायरलेस चार्जर भी इसमें आपको मिल जाता है। इस कार में आपको Dashcam मिल जाता है। जी हाँ, एन लाइन में अभी तक मिलता था, वेन्यू एन लाइन में, बट अब एक्सटर के top model S X optional connect में आपको Dashcam भी मिल जाता है जो कि वाईफाई से चलता है। ब्लू लिंक का बटन मिल जाता है, जैसे भाई top model है तो ब्लू लिंक भी इसमें आता ही है, कनेक्टेड फीचर्स जैसे आप इधर भी देख सकते हैं ब्लू लिंक। और ये भाई ऑटोमेटिक आईआरवीएम नहीं है, मैनुअल आईआरवीएम है। हेलोजन इसमें कैबिन लाइट्स हैं। एंड भाई इस कार में भी आपको सनरूफ मिल जाती है जो कि है इलेक्ट्रिक। क्या बात है भाई, मैं कह रहा हूँ भाई सबसे ज्यादा फीचर रिच कार है, मतलब माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में। अब फीचर्स की बात हो ही रही है ना, सेफ्टी फीचर्स की बात करें, फर्स्ट इन सेगमेंट इसमें आपको सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं, ABS with EBD, ESC, hill hold assist जैसे ना सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी इधर कुछ स्पेस है। एंड यस, ग्लव बॉक्स की बात करें, कूल ग्लव बॉक्स इसमें आपको मिल जाते हैं। एंड सीट्स की बात करें ना, सेमी लेदराइज ना इसमें आपको सीट्स मिल जाती है, मतलब कि इधर फैब्रिक है, इधर आपको लेदर का ऑप्शन मिल जाता है। तो हाँ भाई कंफर्टेबल तो कार है ही है, बट इधर कोई आर्मरेस्ट इसमें आपको नहीं मिलती है, बट दो कप होल्डर मिल जाएंगे। इधर भी कुछ स्पेस है। रियर डोर ट्रिम की बात करें, ऐसा कुछ है इसका rear door trim, hard plastic आपको हर जगह मिलेगा। जो प्राइस सेगमेंट है ना भाई, वो भी आप माइंड में जरूर रखना। इधर आपको बोतल होल्डर मिल जाता है और कुछ स्पेस है, बट जो मेन बात आ जाती है भाई रियर स्पेस, रियर स्पेस इसका बहुत ही जबरदस्त है। खासकर हेडरूम देख लो भाई, कितना जबरदस्त हेडरूम है, और रिक्लाइन एंगल भी भाई जबरदस्त है। दो एडजस्टेबल आपको ना हेडरेस्ट मिल जाते हैं, कोई सेंटर आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलेगी। ऐसा कुछ आ जाता है डैशबोर्ड का लुक। और हाँ ये देख लो भाई, रियर एसी वेंट्स मिल जाते हैं। एंड इसका ना wheel base best in segment है 2450 mm का, वेयर एज वेन्यू का 50 mm ज्यादा, यानी कि 2500 mm का। एंड एक्सटर की बात ना हम इधर ही खत्म करते हैं। वेयर एज भाई अब वेन्यू की बात करें, जो सबसे बड़ा ही इसमें भाई डिफरेंस आ जाता है, क्रोम का ट्रीटमेंट आपको अच्छा खासा दिख जाता है। जैसे मैंने आपको एक्सटर में दिखाया, क्रोम ट्रीटमेंट भाई आपको नहीं मिलेगा। इधर आपको हुंडई का लोगो मिल जाता है, इधर आपको डीआरएल्स मिल जाती है, ऐसी कुछ है इसकी हेडलाइट सिंगल प्रोजेक्टर के साथ है, रिफ्लेक्टर बेस्ड लाइट भी आपको मिलेगी। इधर आपको इंडिकेटर मिल जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें, एक्सटर से ना इसमें ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस है, यानी कि 195 mm की। एक्सटर की जैसे मैंने आपको बताया 185 mm की ना ग्राउंड क्लियरेंस है। दोनों कारों में ना आपको फॉग लाइट वगैरह नहीं मिलती है। एंड स्किड प्लेट आपको इसमें भी मिल जाती है। यह है top variant S X optional turbo में। स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया था भाई जो इंजन स्पेसिफिकेशंस है ना वो भाई इसके बहुत ही खतरनाक है। इसमें आपको डीजल मिल जाता है, टर्बो पेट्रोल मिल जाता है और नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन तो मिलता ही मिलता है। एंड साइड में आ जाते हैं ओआरवीएम्स ना आपको बिल्कुल ही सिमिलर लग रहे होंगे, इंडिकेटर का डिजाइन बिल्कुल सेम है। एंड क्रोम ट्रीटमेंट आपको डोर हैंडल्स पे मिल जाएगा, जैसे मैंने आपको इनिशियली बताया कि भाई क्रोम ट्रीटमेंट ना वेन्यू में अच्छा खासा है। बट एक चीज है भाई, वेन्यू के ना आपको टायर भी बड़े मिल जाते हैं, सोलह इंच के मिल जाते हैं, two one five R sixteen diamond cut ना इसमें अलॉय व्हील्स हैं, डिस्क ब्रेक आगे है और पीछे नहीं है भाई, मतलब कि दोनों में सेम हिसाब किताब है। आगे आपको डिस्क मिलेगी, पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स ही मिलेंगी। एंड अब मेन बात आ जाती है भाई रियर लुक की। वेन्यू की रियर लुक मुझे एज कंपेयर टू एक्सटर बहुत ही बढ़िया लगती है। इधर आपको ना कनेक्टिंग टेल लाइट मिल जाती है, इधर हुंडई का लोगो, वेन्यू की बैजिंग, टर्बो की बैजिंग, क्योंकि 1.0 टर्बो है जो आपको एक्सटर में नहीं मिलता इंजन। इधर आपको मिल जाता है high mount stop lamp, defogger, rear wiper और वॉशर भाई इधर है, जैसे एक्सटर में इधर है ना, मर्ज हो रखा है हाई माउंट स्टॉप में बट इसमें ऐसा नहीं है। बट कमेंट सेक्शन में भाई आप लोग बताओ कि रियर लुक किसकी ज्यादा बढ़िया लग रही है। मैंने तो आपको बता दिया, मुझे इसकी ज्यादा प्यारी लग रही है। फ्रंट लुक कहीं ना कहीं भाई हमें एक्सटर की बढ़िया लगती है। अब बूट स्पेस की बात करें, इसमें आपको मिलता है साढ़े तीन सौ लीटर का boot space, whereas Exter में आपको मिलता है थ्री नाइनटी वन लीटर का बूट स्पेस। बट इसमें जो अच्छी चीज है सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का ना ऑप्शन मिल जाता है, बूट लाइट मिल जाती है, पार्शियल ट्रे भी मिल जाती है। एंड दोनों कारें भाई सब फोर मीटर में ही है, तो स्पेस ना लगभग आपको सेम सेम लगेगा। बट अभी हम रियर में भी जाएंगे भाई वेन्यू के, तब देखते हैं क्या सीन है। मतलब एक्सटर का स्पेस मुझे तो यार पर्सनली बढ़िया लगा। रूफ रेल्स इसमें भी आपको मिल जाती है, एक्सटर में भी आपको मिल जाएगी, शार्क फिन एंटीना एक्सटर में भी आपको मिल जाता है। और ये देखो भाई सनरूफ उसमें भी आपको मिल जाती है, मतलब कि जैसे मैंने आपको सारा दिखाया। बट कहीं ना कहीं ना भाई स्टाइलिंग एलिमेंट्स ना मुझे पर्सनली एक्सटर के ज्यादा बढ़िया लगे। बाकी तो हम अंदर चलते हैं। ऐसा कुछ है भाई वेन्यू का डोर ट्रिम, इंटीरियर ना इसके वाइटिश में आ जाते हैं, तो गंदे भाई जल्दी हो जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक सीट्स इसमें ना आपको मिल जाती हैं। जी हाँ, ये देखो इधर से आप पीछे कर सकते हैं, बट हाइट आपको एडजस्ट मैनुअली करनी पड़ेगी। इधर से मैं सीट भी इसकी पीछे कर देता हूँ। इधर अगेन एक्सटर की तरह सेम ही सारा जुगाड़ है, कीलेस एंट्री इसमें आपको मिल जाती है। अब मैं ना इन डिटेल तो कवर नहीं करूंगा, बस मेजर मेजर ना आपको डिफरेंस बताऊंगा। जैसे इसमें आपको ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, ठीक है जी, ऑटोमेटिक है, डीसीटी है। बट एक बार ना मैं कार को एसेसरी मोड पर डाल देता हूँ भाई। जो सेम चीज है ना भाई वो है इसका instrument cluster. But steering wheel personally मुझे वेन्यू का ज्यादा बढ़िया लगता है, D cut. And infotainment screen की बात करें, वही आठ इंच की Infotainment Screen है। एसी वेंट्स इसमें आपको अलग शेप के मिल जाते हैं। मतलब कि देखा जाए ना प्रीमियम अंदर से ना आपको वेन्यू ही लगेगी भाई, तो तभी इसका प्राइस भी ज्यादा है। बट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख लो यार, एक्सटर में भी सेम, इसमें भी सेम, वरना में भी सेम, ये मुझे बढ़िया नहीं लगता। Infotainment Screen के कंट्रोल, क्रूज कंट्रोल के कंट्रोल, एंड इसके अलावा ना कोई मेजर डिफरेंस ऐसा मुझे नहीं लग रहा है भाई एक्सटर और वेन्यू में। बस इंटीरियर का आप शेड वगैरह देख सकते हैं, उसका ब्लैक है, इधर व्हाइट है। और हाँ, इसमें आपको ट्विटर भी तो मिल जाते हैं, उसमें आपको चार स्पीकर मिलते हैं, ट्विटर नहीं मिलते हैं। बाकी Infotainment Screen भी भाई लगभग सेम है, ब्लू लिंक इसमें भी है उसमें भी है। top model की मैं बात कर रहा हूँ भाई। बट यस, ये देखो भाई एक चीज छुपी हुई है, एयर प्यूरिफायर। I know इसका यूज कुछ नहीं होता, बट स्टिल वेन्यू में ना आपको एयर प्यूरिफायर भी आ जाता है। एक्सटर में तो भाई सेंटर आर्मरेस्ट ही नहीं है, इसमें आपको सेंटर आर्मरेस्ट मिल जाती है। इधर ग्लव बॉक्स मिल जाता है जो कि कूल है। इधर कुछ स्पेस है, एक्सटर में भी ऐसी कुछ स्पेस है। एंड कंफर्ट वगैरह की बात करें ना, वेन्यू आपको ज्यादा एसयूवी वाली ना फील देगी। बोनट का व्यू अच्छा आपको वेन्यू में आएगा भाई, एक्सटर में ऐसा इतना अच्छा व्यू नहीं आता है बोनट का। मतलब कि कमांडिंग पोजीशन ना वेन्यू में आपको ज्यादा मिलेगी एज कंपेयर टू एक्सटर। बाकी तो कमेंट सेक्शन में आप बताओ भाई आपको इंटीरियर किसका ज्यादा बढ़िया लग रहा है। मुझे यार पर्सनली इसका ज्यादा बढ़िया लग रहा है, मतलब कि ज्यादा एरी एरी सा लग रहा है as compare to Exter, just because इसका जो कलर टोन है ना भाई वो अलग है, मतलब कि ड्यूल टोन है, उसमें भाई वही ब्लैकिश है ना, तो इस वजह से। और बाकी ना फैब्रिक सीट्स इसमें मिलती है, मतलब कि सेमी लेदराइज है एक्सटर की तरह। अब रियर स्पेस चेक करते हैं, दोस्त को बुलाता हूँ मैं एक बार। बैठ, तू एक्सटर में भी बैठा था ना, रियर स्पेस कैसा लग रहा है इसका?
उससे कम है थोड़ा।
कम लग रहा है, मतलब कि कंफर्टेबल ज्यादा कौन सी लग रही है, एक्सटर या वेन्यू?
उसकी उसकी सीट पर थोड़ी छोटी है, इसमें लेग स्पेस उसमें ज़्यादा है, सीट इसकी अच्छी है।
हाँ, और रिक्लाइन मुझे इसका ज्यादा बढ़िया लग रहा है है ना।
हाँ रिक्लाइन भी अच्छा है इसका, इसका अच्छा है।
और इसमें भाई सेंटर आर्मरेस्ट भी मिल जाती है, एक्सटर में सेंटर आर्मरेस्ट भी नहीं थी।
लेग स्पेस तो चलो कर सकता है बंदा, पर सीट अच्छी है।
हाँ हाँ हाँ, मतलब ये भी थोड़ी सी एडजस्ट कर ले। कंफर्टेबल है कार।
हम्म ठीक है।
अगर तुझे चूज करनी हो एक्सटर या वेन्यू?
वेन्यू बड़ी गाड़ी है ना, दिखने में अच्छी पीछे से।
भाई फिर महंगी भी तो है। मतलब कि देखो एक्सटर ना शुरू हो जाती है आपकी छह लाख से और जाती है नाइन लाख एटी थ्री। ये भाई आपकी चल जाती है बारह तेरह तक।
पर अगर जो एक साथ में वेरिएंट हो फिर, अगर जो सेम पैसों में वेरिएंट है तो ये लो हम्म।
क्या कह रहे हो? हाँ तो एस प्लस ले लो, मतलब एक्सटर की जगह ये कह रहा है कि एस वाला ले लो, है ना।
और क्या? क्योंकि ये तो बड़ी गाड़ी है ना।
और इसमें डीजल भी तो आ जाता है भाई, अगर डीजल मिल जाए तो क्या माड़ा है।
हाँ।
उसमें तो आपको सीएनजी और नेचुरल एस्पिरेटेड वही बारह सौ सीसी का पेट्रोल इंजन मिलता है। बाकी तो यार अंदर से ना कुछ ऐसे कुछ ही है डिफरेंसेस, इसके अलावा तो कोई डिफरेंस ऐसा है नहीं। सनरूफ का साइज भी सेम है एंड कैबिन लाइट इसमें आपको हेलोजन ही मिलती है जैसे उसमें मिलती है। तो कमेंट सेक्शन में ना आप लोग बताओ भाई आप कौन सी चूज करोगे, एक्सटर या फिर वेन्यू। एंड अगर आपको एक कंपैरिजन वीडियो पसंद आई है, वीडियो को ना यहाँ से लाइक कर देना, चैनल को यहाँ से SUBSCRIBE कर देना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care. And personally कोई मेरे से पूछे अगर मेरा बजट कम है तो मैं इसका ना नीचे वाले वेरिएंट पे चल जाऊंगा, मतलब कि वेन्यू यार किसी भी दिन जाऊंगा, क्योंकि भाई रियर लुक भी तो बढ़िया है।
हाँ बड़ी गाड़ी है ना।
बाकी तो फीचर्स वगैरह एक्सटर में भी बढ़िया है, इसमें भी बढ़िया है, देखो वायरलेस चार्जर वगैरह ये सब चीजें। बट ठीक है जी, मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.